Good morning student, God Mother English Medium School, Standard 3, Subject English, Lesson number 12, Health is Wealth. Early to bed, early to rise, मतलब जल्दी से अपने बिस्तर से उठ जाना चाहिए। मेक अ मैन हेल्दी, इसलिए कोई भी इंसान कैसा होता है, हेल्थी वेल्थी एंड वाइज, वो तंदुरुस्त होता है। अब क्वेश्चन है, do you get up early, क्या आप सुबह जल्दी उठ जाते हैं? Your parents advise to you bed early and get up early, why? आपके पेरेंट्स आपको क्या एडवाइस देते हैं, जल्दी उठना या देर से उठना, क्यों? What other advice given to you stay healthy, कौन सी ऐसी एडवाइस है जिससे आप हेल्थी रहते हैं? फिर activity two, read the passage. Hygiene is all keeping our self clean and healthy. Hygiene मतलब हाइजीन जो होती है हमारे हेल्थ के लिए क्या होती है, बहुत क्लीन, साफ सुथरी और हेल्थी होती है hygiene. You are very important person and you should keep yourself healthy. आप बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सन हो, तो आपके लिए ज़रूरी है आपकी खुद की हेल्थ अच्छी होना। Hygiene promoted health people and the community. हमारे समाज के लिए और हमारे लिए, हमारे लोगों के लिए हाइजीन क्या है, प्रमोट, हाँ हाइजीन प्रमोट करती है। क्या प्रमोट करती है? अच्छी सेहत। There are some clean habits every everyone should try follow. कुछ अच्छी आदतें है, हैबिट्स है जो आप फॉलो कीजिए। Let's learn important of cleanness. चलिए पढ़ते हैं कि क्लीननेस, साफ सुथरे रहना हमारे लिए कितनी, कितना इम्पोर्टेंट है। For example, dental hygiene made up brushing your teeth least two times each day and trying not to eat many sweet. अब एग्जाम्पल है, कोई डेंटल हाइजीन है, कोई डेंटल मतलब दांत की कोई प्रॉब्लम है, तो कोई डॉक्टर हमें क्या सजेस्ट देगा कि डेंटल हाइजीन, दांतों, दांतों के पोषण के लिए, दांतों को अच्छे रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो ब्रशिंग योर टीथ, हमें अपने टीथ मतलब दांत ब्रश करने चाहिए least two times each day, एक दिन में दो बार ब्रश करने चाहिए। And try not to eat too many sweet, और हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम कोई मीठी चीज़ मतलब स्वीट, कोई मिठाई ना खाए। Taking good care your mouth and teeth, इसीलिए आप अपने माउथ का, अपने मुंह का अच्छा ध्यान रख सकते हैं। And teeth will help your have a nice smile, और जो दांत है वो आपकी स्माइल आपकी स्माइल के लिए वो आपकी मदद करेगा। वरना आपको दांतों में दर्द होगा तो क्या आप स्माइल कर सकते हैं? नहीं, आपको दर्द ही महसूस होगा। आप ऐसे ही सारा दिन चिल्लाते रहेंगे, मुझे दांत में दर्द है, दांत में दर्द है। पर अगर आप दो दिन में दो बार ब्रश करते हैं तो आपका दांत भी अच्छा रहता है और आपका मुंह भी खिला हुआ होता है। Habits for good health include getting a good night sleep, आपको रात में अच्छी नींद लीजिए। ईटिंग अ गुड ब्रेकफास्ट, सुबह अच्छा हेल्दी नाश्ता कीजिए। Don't skip breakfast because give you energy you need to. आप अपना ब्रेकफास्ट अवॉइड मत कीजिए, रोज़ सुबह ब्रेकफास्ट कीजिए क्योंकि वो ब्रेकफास्ट आपको एनर्जी देता है। Make it through to lunch, और फिर दोपहर में लंच कीजिए। Washing your hand frequently to avoid spreading germs, अपने हाथ वॉश कीजिए जिससे क्या होगा, अवॉइड होगा फैलने वाले जर्म्स, फैलाने वाले जो कीटाणु बैक्टीरिया है वो हाथ धोने से क्या होगा, चले जाएंगे। Taking a bath daily keep dirt and odour away. आप मतलब बाथ मतलब नहाइए डेली, रोज़ नहाइए, जिससे आपकी आलस और धूल भी चली जाएगी। Walking, playing, riding your bike, don't forget forget give some exercise to your brain. अगर आप चलते हैं, खेलते हैं, रीड कर reading your bike, sorry riding your bike मतलब आप बाइक चलाते हैं तो don't forget give some exercise to your brain. ये सब काम करते हैं पर आप एक एक्सरसाइज फॉरगेट भूलना मत, किसकी, ब्रेन की। कैसे होती है ब्रेन की? By reading and doing your school work too. Brain की एक्सरसाइज कैसे होती है? पढ़ने से और स्कूल में जो होमवर्क होता है, स्कूल का जो काम होता है वो करने से। अब you need to try best to stay clean. अब आप ट्राई करेंगे कि आप अच्छे स्टे क्लीन मतलब अच्छी से आप जी सके। You can save a life just much anybody can. You can save life मतलब आप अपनी लाइफ अच्छी कर सकते हैं, just much anybody can. For example, here are some general first aid tips for the person who get gots burn. अब here some general first aid. अब यहाँ पे हम कुछ सामान्य फर्स्ट एड टिप्स देते हैं, मतलब ऐसी छोटे मोटे घाव जो घर पे होते हैं सबको, बच्चों और बड़ी उम्र के लोगों को भी हो सकते हैं।
Like person who gets got burn, मतलब किसी भी पर्सन का जल जाना, गर्म पानी से, गर्म तेल से, आग से, छोटी मतलब कोई भी छोटी सी खरोच या फिर ऐसा छोटी सी जगह पे जल जाना, हाथ में थोड़ा सा जल गए, पैरों में, ऐसे बर्न होना। First see what type of burn, पहले आप देखिए कि वो कौन से टाइप का बर्न है, मतलब कौन से टाइप का हमें जला हुआ है। अगर हमारा हाथ जल जाता है कौन से टाइप का जला हुआ है। And then treat in one of the following ways, तो फिर उससे आप इस तरह से जो यहाँ पे वे डिग्री दी गई है उस तरह से आप फॉलो कीजिए। First degree is there is redness and pain. अगर जला है और वो जले हुआ रेड है और पेनफुल है, मतलब दर्द होता है आपको, दर्द हो रहा है और वो रेड हो रहा है, तो no blister and in area many also swell. अगर आपको ब्लिस्टर मतलब अगर छाला नहीं हुआ है तो hold the burns under cooled running water. उस बर्न पे, उस जले हुए छाले पे, मतलब छाला अगर नहीं हुआ है फिर भी छाला न हुआ आपको, नो ब्लिस्टर, अगर आपको उस पर रेड छाला मतलब लाल कलर का छाला अगर नहीं चाहिए तो आप वो जला हुआ एरिया ठंडे पानी के नीचे रख दीजिए, cold water. Don't apply butter and ointments, मतलब आप उस पर बटर और मलहम अप्लाई ना करें। Second degree, the skin may look wet, this burn is usefully very painful. जो आपकी स्किन जो जली हुई है वो बहुत ही पेनफुल होती है। There will be blister, और वहाँ पे क्या होता है, छाला हो जाता है। Get up help right away, आप किसी की मदद लीजिए। Don't do not put ice, और वहाँ पे बर्फ़ मत लगाइए। Do not break the blister, और उस ब्लिस्टर मतलब उस छाले को ब्रेक, तोड़िए मत। अगर वो छाला है तो उसे रहने दीजिए, उसे तोड़िए मत। Do not use the cotton balls in, do not use the cotton balls to clean the area. उस एरिया को क्लीन करने के लिए कॉटन यूज मत कीजिए। Do not apply any ointments, कोई भी मलहम या ऐसा कुछ उस पर अप्लाई मत कीजिए। Let the doctor divide how to treat this burn, और डॉक्टर के पास जाइए डॉक्टर डिसाइड और डॉक्टर के पास जाए और डॉक्टर को डिसाइड करने दीजिए कि उस बर्न पर क्या ट्रीटमेंट की जा सके। थर्ड डिग्री, तीसरी, this burn will appear down brown और black with the part under the sometimes looking white. अगर वो बर्न है तो अपीयर वो कैसा दिखता है, ब्राउन या ब्लैक विथ द पार्ट जहाँ पे आप जले हो, अंडर उसके अंडर ही दिखता है। समटाइम्स लुकिंग वाइट, कुछ कुछ बार वो जला हुआ कैसा दिखता है, वाइट कलर का, सफ़ेद। तो do not try treat this type of burns. उस अगर वाइट हो, कोई भी जला हुआ अगर वाइट हो जाए तो उसकी ट्रीटमेंट आप खुद मत कीजिए। Take to the person to the hospital, किसी एक व्यक्ति को साथ में लेकर आप हॉस्पिटल में चले जाइए। This burn type needs to be treat at the hospital as soon possible. उस टाइप के बर्न की ट्रीटमेंट बहुत ही ज़रूरी है, जितना जल्दी हो सके आप हॉस्पिटल में ही चले जाइए और ट्रीटमेंट लीजिए। सफ़ेद अगर जला है और सफ़ेद हो गया तो उसकी ट्रीटमेंट आप खुद मत कीजिए, हॉस्पिटल ले जाइए और डॉक्टर को ट्रीटमेंट कर कर दीजिए। एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके आप हॉस्पिटल में जाइए। Thank you.